Bhugol विषय के UGC NET की परीक्षा में इस प्रकार का सवाल देखा गया है। यहाँ पर लिखा गया है कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें और नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन करें। तो इस प्रकार से ये कूट दिया गया है और यहाँ पर सूची एक दी गई है और यहाँ पर सूची दो दी गई है। यहाँ पर scale का प्रकार लिखा गया है कि scale देखिए, हम लोग scale बनाते हैं, जैसे साधारण मापक है, विकर्ण मापक है, इस प्रकार से यहाँ पर स्केलों के प्रकार दिए गए हैं। और यहाँ पर मानचित्र पर scale अर्थात मानचित्र पर जो scale बनता है उसको दिखाया गया है। तो चलिए देखते हैं कि क्या चीज है। होता है कथनात्मक, जिसको क्वथनांक बोलते हैं। कथनात्मक होता है जैसे कि हम जनरली बोल देते हैं कि एक इंच बराबर एक मील या दो मील या एक सेंटीमीटर बराबर एक किलोमीटर, दो किलोमीटर। तो इस प्रकार से जो बोलते हैं कथन द्वारा, उसको कथनांक बोलते हैं। दूसरा होता है भिन्नात्मक। तो जैसे भिन्नात्मक, ये जो हम भिन्न बनाते हैं एक अनुपात पच्चीस हजार ये लिखा गया है, यही भिन्नात्मक है। और तीसरा होता है रेखात्मक। तो रेखात्मक वो होता है जिस जिसमें रेखा या मानचित्र बनाया जाता है, उसको रेखात्मक बोलते हैं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। तो क्वथनांक आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर किस प्रकार से होगा। तो इसमें देखिए क्वथनांक क्या इसमें आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखिए ये तो scale बनाई गई है और मुझे लगता है कि यहाँ पर किलोमीटर और मीटर दिखाया गया है, तो ये सिंपल scale साधारण मापक दिखाया गया है। यहाँ पर मील और किलोमीटर के भाग, ये मील के भाग बनाए गए हैं, ये किलोमीटर के भाग बनाए गए हैं। तो यहाँ पर ये तुलनात्मक मापनी बनाई गई है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक इंच से एक मील, यानी कि ये कथन द्वारा बोला गया है, यानी कि कथनात्मक तो यहाँ पर बी पर चला जाएगा, ये कथन द्वारा बोला जा रहा है। और यहाँ पर देखिए ये भिन्न बनाया गया है, एक अनुपात पच्चीस हजार दिया गया है। तो अगर ये कथनात्मक आपको नहीं पता है तो आप ये तो जान ही सकते हैं, सिंपल scale सरल मापक सरल रेखा बनाई गई है और ये तुलनात्मक बनाई गई है। तो जब ये दो तीन आप करेंगे, चौथा अपने आप निकल आएगा। तो चलिए मिलान करते हैं इसका। तुलनात्मक हो गया ये सी वाला, निरूपक भिन्न, यहाँ पर भिन्न किसको बनाया गया है, यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर जो ये लिखा गया है ये निरूपक भिन्न को दिखा रहा है। और सरल रेखीय या सरल मापक ये डी वाले को दिखा रहा है। तो इसको, तो इसका एरो इस प्रकार से बन जाएगा। तो अब देखिए कथनात्मक हो गया पहले का बी, तो इसमें देखिए पहले का बी कौन सा है, तो यहाँ पर ये दो दिखाए गए हैं, इन दोनों को तो काट दीजिए। फिर सरल रेखीय दिखाया गया है, तो सरल रेखीय यहाँ पर ये सरल मापक बनाया गया है। तो दूसरे का डी है, तो दूसरे में हम देखेंगे डी, तो यहाँ देखिए पहले में भी डी है और चौथे में भी डी है। अब तीसरे में देखते हैं निरूपक भिन्न, तीसरे का ए बनाया गया है, तो यहाँ पर तीसरे का सी है, इस, इसका अर्थ हुआ कि ये भी कटेगा। अब आंसर हमारा चौथा ही आ जाएगा। यहाँ पर तीसरे का ए दिया गया है और चौथे का सी, जो कि यहाँ पर चौथे का सी दिया गया है, तो आंसर इसका इस प्रकार से हो जाएगा। तो इस प्रकार के सवाल Bhugol विषय के UGC NET की परीक्षा में देखे गए हैं, तो इस प्रकार से आप इनको हल कर सकते।